नमस्ते, मैं डॉक्टर सुमित्रा आपका मेरे चैनल गागा हेल्थ में स्वागत करती हूँ। तो एक क्वेश्चन है मेरा पेरेंट्स से, क्या आपका बच्चा खाना नहीं खाता है? क्या आपका, आपको लगता है कि आपका बच्चा खाना बहुत कम खाता है या फिर खाने में बहुत नखरे करता है बच्चा? तो मोस्टली पेरेंट्स का जो आंसर होता है वो होता है हाँ, हमारा बच्चा बहुत नौटंकी करता है खाने में, खाना नहीं खाता है ढंग से, खाना बहुत कम खाता है, इसी वजह से हमें परेशानी होती है कि कहीं बच्चा कमज़ोर नहीं रह जाए, ठीक है। तो आज हम इसी टॉपिक पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज का वीडियो इसी टॉपिक पे, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। तो सबसे पहले जानते हैं picky eaters क्या होते हैं, ठीक है। तो जो मैंने अभी आपको क्वेश्चन पूछे उसका आंसर picky eaters ही है, ठीक है। क्योंकि जो बच्चे इतना वो करते हैं, परेशान करते हैं माँ बाप को खाने में, चूजी होते हैं खाने में कि ये नहीं खाना वो नहीं खाना, उनको picky eaters बोलते हैं। और ये जो picky eaters वाली हैबिट होती है वो पंद्रह महीने से शुरू हो जाती है, पंद्रह से अट्ठारह महीने पे शुरू हो जाती है और लास्ट करती है चार, तीन चार साल तक, ठीक है। तो इस परेशानी को लेके माँ बाप बहुत परेशान होते हैं। तो आज इस वीडियो में कुछ टिप्स मैं आपको दूंगी जिनको करने के बाद में आपको काफ़ी सारी हैबिट्स बच्चों की, आप जो food हैबिट्स होती हैं वो बच्चे की सुधार सकते हो, ठीक है। तो जो सबसे पहली टिप, टिप है वो है बच्चे का रूटीन सेट करना, ठीक है। आपको लगता होगा कि बच्चों को रूटीन पसंद नहीं होता, बट ऐसा नहीं है। 90% जो बच्चे होते हैं उनको हमेशा, 90 क्या 100% बच्चे अगर आप रूटीन सेट करो तो they like routine, ठीक है। तो रूटीन बच्चों को बहुत पसंद होता है। तो आप जो खाने का रूटीन है, मेजर मील्स का रूटीन है, या फिर आप जो स्नैक्स देते हो बीच में उन उसका भी रूटीन है, तो वो आप फिक्स कर दीजिए। जैसे अगर आपका बच्चा सात बजे उठता है तो आप उसका सात साढ़े सात बजे जो भी आप मिल्क देते हो या प्री ब्रेकफास्ट जो आप देते हो, एग देते हो या जो भी आप देते हो वो दे दो। फिर उसका नौ बजे ब्रेकफास्ट टाइम है वो करा दो। फिर एक बजे उसका लंच है, उसके बीच में एक स्नैक आप दे रहे हो, फ्रूट्स दे रहे हो, तो वो आप ग्यारह बजे दे दो। तो ऐसे करके उसका जो रूटीन है वो फिक्स कर दीजिए, ठीक है। ऑल्दो ऊपर नीचे आधा घंटा एक घंटा ऊपर नीचे कई बार हो जाता है, कुछ घर में काम होता है या फिर बच्चा कहीं बाहर जाता है तो उसमें रूटीन कई बार बिगड़ जाता है, बट आप कोशिश करिए कि बच्चे का रूटीन फिक्स हो, ठीक है। सेकंड जो चीज़ आप कर सकते हो वो कर सकते हो, सारे फैमिली मेम्बर्स एक साथ बैठ के खाना खाएं, ठीक है, बच्चे के साथ खाना खाएं। ऐसा करने से क्या होता है कि बच्चा आपको देखता है कि आप खाना खा रहे हो, ठीक है, आपके बाकी अगर बच्चे और हैं उनको भी देखता है, मम्मा को भी देखता है कि मम्मा खाना खा रही है, तो वो उसको थोड़ा सा एनकरेजमेंट मिलता है खाना खाने से। सेकंड थिंग इससे होती है कि फैमिली में बॉन्ड बनता है, जो बच्चे होते हैं सिबलिंग्स उनके बीच में बॉन्ड बनता है, आप फैमिली में मदर फादर इन सब के बीच में भी बॉन्ड बढ़ता है, ठीक है। तो टेबल, टेबल नहीं है तो घर पे एक साथ बैठ के खाना खाएं बच्चे के साथ में।
थर्ड थिंग है कि आपको जो बच्चे की प्लेट है उसको कलरफुल बनानी है, थोड़ी सी मतलब आपको प्रेजेंटेबल जिसको बोलते हैं उसको वो बनानी है। आप क्या कर सकते हैं उसमें जो सिंपली रोटी सब्जी ना डालें, रोटी को जो है शेप चेंज कर सकते हो, ट्रायंगल शेप में बना सकते हो, रेक्टेंगल शेप में बना सकते हो, या फिर उसको बीच में कुछ आ, कट करके स्माइली टाइप बना सकते हो, ठीक है। उसके अलावा सब्जी में उसको लगना चाहिए कि टमाटर भी है, कैरेट भी है, मटर भी है, मतलब आई मीन टू से कि कलरफुल बना दो उसको, ठीक है। और अगर ऐसे एक एक चीज़ नहीं खाए तो दो तीन चीज़ें उसकी प्लेट में, खीरा रख दिया, टमाटर रख दिया, उससे क्या होगा कि प्लेट उसको कलरफुल लगेगी और वो कलरफुल लगने से उसको थोड़ा सा इंटरेस्ट आएगा खाने में। फोर्थ, आप क्या कर सकते हो, जो फूड वैरायटी है उसको इंक्रीज़ कर दो, फ्रीक्वेंटली फूड वैरायटी दो उसको। जैसे आज दलिया दे दिया, कल दलिया नहीं दिया, दो दिन बाद दलिया दिया, या फिर जो फूड्स होते हैं जैसे एक ही दलिया है उसको तीन तरह से बना दिया, नमकीन बना दिया, एक दिन उसमें वेजिटेबल डाल के बना दिया, या फिर एक दिन उसको मीठा बना दिया, ठीक है। तो फूड वैरायटी होनी चाहिए बच्चे के में, क्योंकि बच्चे होते हैं वो बड़े जल्दी बोर हो जाते हैं खाने से ना। तो फूड वैरायटी आप दोगे, नई नई चीज़ें दोगे तो वो अच्छे से खाएगा। फिफ्थ थिंग आप कर सकते हो कि जो स्नैक्स होती हैं बच्चे के, वो हर से तीन से चार घंटे में उसको थोड़ा थोड़ा करके कुछ देते रहो ताकि उसकी आदत रहे खाने की, ठीक है। तो फिफ्थ जो थिंग होती है, आपको कभी भी बच्चे को बोलना नहीं है कि फिनिश योर प्लेट, नहीं। उसको जितना भूख है या फिर जितना उसका कैपेसिटी है वो खाने के बाद में अगर वो मना करता है कि नहीं मुझे अभी और भूख नहीं है, तो यू शुड रिस्पेक्ट दैट कि बच्चे का पेट भर गया है और उसे और खाना नहीं है, ठीक है। तो मे बी वो थोड़ी देर बाद ट्राई करके दोबारा खाए, बट उस टाइम अगर वो मना कर रहा है तो फोर्सफुल फोर्स नहीं करना है उसको खाने के लिए, ठीक है। फिर सिक्स जो है उसका रोल मॉडल बनिए। अगर आप खाना खा रहे हो, जैसे कि मैंने बताया कि आप एक साथ बैठ के खाना खाना चाहिए ताकि बच्चे को भी पता चले कि आप हेल्दी खा रहे हो, तो रोल मॉडल बनो बच्चे का। तो अगर आप हेल्दी खा रहे हो तो वो भी हेल्दी खाना सीखेगा और जंक फूड खाने की तरफ उसका मन नहीं जाएगा, क्योंकि उसे लगेगा कि मेरे मम्मी पापा भी नहीं खा रहे, भाई बहन भी नहीं खा रहे, तो I should not eat that junk food, okay. Seventh चीज़ होती है कि डोंट ब्राइब, ला, ये लास्ट थिंग है but it's more important thing, don't bribe kid negatively और पॉजिटिवली। नेगेटिवली कि आप किसी चीज़ से डरा धमका के खिला रहे हो तो वो फोर्सफुल ईटिंग हो गया, ठीक है। या पॉजिटिवली कि आप बोल रहे हो कि मैं इसके बाद आपको आईपैड दे दूंगा, इसके बाद मैं फ़ोन दे दूंगा, और ये बहुत फ्रिक्वेंटली होता है, इवन कई बार मेरे साथ भी होता है, ठीक है। हम पेरेंट्स बहुत जल्दी परेशान हो जाते हैं, बट ये बहुत गलत चीज़ होती है, इससे क्या होता है, गलत असर पड़ता है बच्चे के ऊपर। तो नेगेटिव भी ब्राइब नहीं दे रहा, पॉजिटिव भी ब्राइब नहीं देना, ठीक है।
तो ये जो सात आठ चीज़ें हैं वो आप करके देखिए, बच्चे की हैबिट जो गंदी आदत है वो अच्छी आदतों में बदलेंगी और इससे बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट आएगा बच्चे की food हैबिट्स पे, ठीक है। तो ये हुई आज की वीडियो की जानकारी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। नमस्ते।